I should like to feature in this connection my friend इस सिलसिले में इस तालोग से मैं अपने एक दोस्त का जिक्र करना चाहता हूँ The polite conductor, खुशमेजाज conductor By this discriminating title, I do not intend to suggest a rebuke to conductors generally मैंने conductor के साथ मैं polite खुशमेजाज का लफ्स इस्तेमाल किया है तो इसका ये मतलब नहीं है कि मैं खास दोर से ये कह रहा हूँ कि वही conductor खुशमेजाज था और बाकि दूसरे conductors को मैं बुरा भला कह रहा हूँ या बुरा समझता हूँ, review क्याने, बुरा भला कहना On the contrary, इसके बरखलाफ, I am disposed to think that there are few classes of men who came through the audio of a very trying calling better than bus conductor do बलके मैं तो ये सोचता हूँ कि बहुती कम लोग ऐसे होते हैं जो इतनी मतलब हाला कि इतनी सफ आजमेज से गुजरते हैं conductor की एक tough job होती है लेकिन उसके बावजुद वो खुशमेजाज होते हैं तो conductor के अलावा बहुती कम लोग ऐसे होते हैं जो एक tough job करने के बावजुद भी खुशमेज रहते हैं यहाँ वहाँ आपको कुछ ऐसे लोग मिल सकते हैं कुछ बदमिजाज जैसे conductor मिल सकते हैं जो passenger को अपना जाती दुश्मन समझते हैं और समझते हैं कि passenger का तो काम ही धोका दोएना होता है and who can only be kept reasonably honest by a loud voice and aggressive manner और उन लोगों को सिर्फ घुस्ते से और जोर की आवस्ते ही reasonable रखा जा सकता है इमानदार रखा जा सकता है वरना वो धोका दे सकते हैं बट इस टाइप इस रेर रेर देन इट इस इट यूस्ट वी लेकिन इस तरह की conductor बहुत ही कम होते हैं जो पैसेंजर से बत्तमीजी से बात करते हैं पैसेंजर को अग्रेशन दिखाते हैं मैं तो सोचता हूँ कि और वियुक्ते कि के प्वब्लिक जाना के C चुक्न मैं तो सूछ को कंपनी हैं जो के बसेज भी चलाती हैं for insisting on a certain standard of civility in its servant and taking care that standard is observed जो के अपने employees को उनके हाँ जो लोग काम करते हैं railway company में और बसेज में वो इस बात पर जोर देती है कि वो खुशेखलाक महाज़ीब बने रहे हैं और उसकी जाज भी की जाती है in doing this it is not only makes things pleasant for the traveling public और ऐसा करने से यह सिर्फ ना public को खुश करती है बर performance and important social service बलके यह एक एहम समाजी खिदमत भी है it is not ऐसा नहीं है यह नहीं है therefore with any feeling of unfriendliness to conductors as a class that I paid tribute to a particular member of that class ऐसा नहीं है कि मुझे बाकी conductor से unfriendliness की feeling है या कुछ बुरी feeling है बस मैं इनको एक अपना खास tribute एक खास इजहार अकिदत पेश करना जाता हूँ इस member को I first became conscious of his existence पहली मरतबह मेरी इन से कैसे मुलाकात हुई पहली मरतबह मुझे कैसे इनकी रहमदिली का हैसास हुआ जो यह conductor के बारे में बात कर रहे हैं वन डे एक दिन वेन आई जंप आंटो ए बस एक दिन में जब बस में बैठा और मुझे एसास हुआ कि मैंने मैंने पाया कि मैं घर से पैसे लिए बगएर ही निकल गया हूँ किसी को ऐसा तजरुबह कभी हुआ होगा और वो इस फिलिंग को जानता है समझता है तो मिग्स्ट फिलिंग कैसे मिले जूले ऐसा साथ आते हैं विच्ट डिस्कवर अराउज़ेज यॉर एमनॉइड बिकास यू लुक लाइक फूल अड़ बेस्ट अं लाइक नफ अड़ वस्ट एक ही वरक में आप फुद को बहुत बेवबुωςaches भी तसवर करते हो कि ऐसे कैसे आप घर से पैसे लिए बगैर ही सफर के लिए निकल गए और इस बात पे आपको कोई हैरत नहीं होगी अगर conductor बहुत सर्द आंखों से आपको कहे Yes, I know that still old trick मैं जानता हूँ ये बहुत पुरानी trick है Now then, आप off your gate इसलिए आप तुम नीचे उतर जाओ And even if the conductor is a good fellow और अगर देखे अगर आपने पैसे लिए बगएर याप बस में बैठ गए तो इसमें कोई हैरत की बात नहीं है कि conductor आपसे कहे कि हाँ मैं जानता हूँ ये बहुत पुरानी trick है धोका देने के टिकेट ना लेने की और तुम जल्दी से बस से नीचे उतर जाओ ऐसा तो conductor आपको कहे गई लेकिन suppose अगर कोई conductor बहुत अच्छा इंसान भी है and lets you down easily और अगर वो आपको बहुत नर्मी से नीचे उतरने के लिए कह दे लेकिन नीचे तो बहराहल आपको उतर नहीं होगा आप सफर तो करनी सकते बगएर टिकेट के you are faced with the necessity of going back तो आपको जबर्दस्ती वापस जाना होगा and the inconvenience और आपको काफी परिशानी हो सकती है perhaps of missing your train or your engagement हो सकता है कि आपकी train चूट जाए आप वापस जाने आने में या फिर आपको कोई एहम काम चूट जाए having searched my pocket in vain for stray coppers मैंने अपने pocket में पैसे तलाश करने की कोशिश की पैसे तलाश की and having found I was utterly penniless और मैंने पाया कि मेरे पास में तो एक रुपिया भी नहीं है एक पेनी भी नहीं है मेरे पास I told the conductor with as honest a face as I could assume that I couldn't pay the fare मैंने बहुत इमानदारी के तासूरात अपने चेहरे पर लाते हुए conductor से कहा कि मेरे पास में किराया अदा करने के लिए पैसे नहीं है and must go back for money और मुझे पैसों के लिए वापस जाना होगा oh you needn't get off that's all right तो conductor said he conductor इनको कहते है कि ठीक है आपको नीचे उतरने के जरूरत नहीं है यह ठीक है all right मैंने कहा हाँ ठीक है said I but I haven't a copper on me लेकिन मेरे पास एक सिक्का भी नहीं है एक copper सिक्के के लिए इस्सेमाल हुआ है oh I will book you through he replied तो वह कहते है कि ठीक है मैं आपको उसके बगाइर टिकेट दे दूँगा where do you want to go आप कहां जाना चाहते हैं conductor ने इनको पूछे कि आप कहां जाना चाहते हैं and he handled his bundle of tickets और उन्होंने अपना टिकेट का बंडल पकड़ा with the air of a man who was prepared to give me a ticket for anywhere from the bank to Hong Kong उनके पास टिकेट का बंडल था जो जिसमें से वो लोगों को दे रहे थे passengers को जो भी bank से Hang Kong की तरफ जा रहा था I said it was very kind of him मैंने कहा कि ये मेरे लिए काफी अच्छी बात होगी and told him where I wanted to go और मैंने बताए कि मैं कहां जाना चाहता हूं and as he gave me the ticket I said but where shall I send the fare और जब उन्होंने मुझे ticket दिया तो मैंने उनको पूछा कि इसके पैसे मुझे कहां भेजने होंगे टिकेट ले लिया तो पैसे तो देने ही पड़ते हैं न oh you will see me someday all right तो conductor इनको कहते हैं काफी खुशदीली से conductor ने कहा he said cheerfully cheerfully खुशपिजाजी से खुशाखुलाकी से के आप उसकी फिक्र मत कीजिए कुछ ही दिन में दो बारा मेरी आप से मुलाकत होगी he turned to go वो जाने के लिए पलटा conductor and then और तब ही luckily खुशपिश्मती से my fingers still wandering in the corner of my pockets lighted on a shilling and the account was scared मैं तो पैसे ढूंडी रहा था हालाकि यह बात हो गई थी उन्होंने मुझे वैसे ही टिकिट दे दिया था फिर भी मेरी हाथ मेरे pocket में थे ही मेरे जेव में थे ही और मैं पैसे ढूंडी रहा था तो मुझे एक सिक्का एक shilling मिल गया और मैंने वो conductor को किराय के पैसे दे दि मैंने उनको पैसे तो दे दिये लेकिन यह भी हकीकत है कि वो जो पहले मेरे पास में पैसे नहीं थे लेकिन उसके बावजुद उन्होंने मुझे से connector ने जिस खुश मिजाजी का बरताओ किया और मुझे टिकेट दे दिया उसके बगएरी जितनी नर्मी से बात करके और यह